तो दोस्तों SA20 League 2024 का कल 19वां मैच डरबन सुपर जायंट्स बनाम पार्ल रॉयल्स के बीच खेला गया और इस मैच में डरबन सुपर जायंट्स ने पार्ल रॉयल्स को हराकर Points Table में पहले नंबर पर पहुंच गए, जबकि पार्ल रॉयल्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है और Joburg Super Kings points table में सबसे आखिरी पायदान पर खिसक चुकी है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस नंबर पर है और यहां से प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अब किस टीम को कितने मैच और जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी छठे नंबर पर है वो है जोबर्ग सुपर किंग। इस टीम का प्रदर्शन इस साल काफी खराब रहा और इस टीम ने अब तक छह मैच खेले और इन छह मैचों में से मात्र एक मैच में जीत हासिल किया, जबकि चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा। तो ये एक मैच जो है इस टीम का बारिश के चलते रद्द हुआ, जहां जोबर्ग सुपर किंग के पास टोटल छह पॉइंट है, नेट रन रेट जो है माइनस वन पॉइंट एट थ्री थ्री है, काफी ज्यादा खराब है। अभी इस टीम को चार मैच और खेले और आने वाले इन चार के चारों मैच में जीतने के साथ साथ बाकी टीमों पर डिपेंड रहना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं Points Table में पांचवें नंबर पर है प्रिटोरिया कैपिटल। इस टीम ने अब तक छह मैच खेले और इन छह मैचों में से दो मैच में जीत हासिल कर पाई है, जबकि चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। प्रिटोरिया कैपिटल्स के पास टोटल आठ पॉइंट है, नेट रन रेट जो है minus one point two eight two है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को चार मैच और खेलने और आने वाले चार के चारों मैच में जीतने के साथ साथ काफी बेहतरीन नेट रन रेट करना होगा प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं Points Table में चौथे नंबर पर है MI Cape Town. MI Cape Town अब तक छह मैच खेल चुके हैं और इन छह मैचों में से दो मैच में इस टीम ने जीत हासिल की, जबकि चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। एमआई केपटाउन के पास टोटल नौ पॉइंट है, जो कि एक बोनस पॉइंट इस टीम को मिला है। नेट रन रेट जो है plus zero point one six four है, जो कि थोड़ा बेहतर है। अभी इस टीम को चार मैच और खेलने बाकी है। अगर आने वाले इन चार के चारों मैच में टीम जीत हासिल कर लेती है तो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वहीं Points Table में तीसरे नंबर पर है सनराइजर्स ईस्टर्न कैप। इस टीम ने अब तक छह मैच खेले और इन छह मैचों में से तीन मैच में जीत हासिल की, जबकि दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा। तो एक मैच जो है इस टीम का रद्द हुआ और इस सनराइजर्स ईस्टर्न कैप्स के पास टोटल पंद्रह पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point eight nine four है।
अभी इस टीम को चार मैच और खेले और आने वाले इन चार मैचों में से कम से कम दो मैच और ये टीम जीतती है तो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। वहीं अगर ये टीम तीन मैच और जीत जाती है तो ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की कर लेगी। जबकि Points Table में दूसरे नंबर पर है पार्ल रॉयल्स। कल का मैच हारने वाली टीम पार्ल रॉयल्स ने अब तक सात मैच खेले और इन सात मैचों में से पांच मैच में जीत हासिल की, जबकि दो मैच में हार का सामना करना पड़ा है। पार्ल रॉयल्स के पास टोटल बाईस पॉइंट है, नेट रन रेट जो है प्लस जीरो पॉइंट फाइव टू टू है, जो कि काफी बेहतरीन है। पार्ल रॉयल जो है ऑलमोस्ट प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर लिया। अभी इस टीम को तीन मैच और खेलें और इन तीन मैचों में से एक मैच में और ये टीम जीत हासिल कर लेती है तो ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की कर लेगी। वहीं Points Table में पहले नंबर पर पहुंच चुकी है कल का मैच जीतने वाले डरबन सुपर जायंट। इस टीम ने अब तक सात मैच खेले और इन सात मैचों में से पांच मैच में जीती है, जबकि दो मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो डरबन सुपर जायंट्स के पास टोटल तेईस पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus one point zero nine seven है, जो कि काफी ज्यादा सभी टीमों से बेहतरीन है। इस टीम को एक पॉइंट बोनस में मिले और ये टीम जो है लगभग प्ले ऑफ में जगह पक्की कर ली। अब इस टीम को तीन मैच और खेलें और आने वाले इन तीन मैचों में से एक मैच में और जीत हासिल कर लेती है तो ऑफिशियली प्ले ऑफ में जगह पक्की करने के साथ साथ Points Table में पहले नंबर पर फिनिश कर सकती है। तो दोस्तों ये रहा SA20 League 2024 का नया Points Table जो कि उन्नीसवें मैच के बाद का है। तो आपको क्या लगता है Durban Super Giants Paarl Royals के साथ कौन सी वो दो टीमें और रहेंगी जो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएंगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.